Hello friends, good morning to all of you. Today is 7th April and as you all know, हम डेली अपने डेली के टॉप current AFFAIRS को रिवीजन करते हैं, पढ़ते हैं और साथ ही साथ मैप के साथ उसकी समझ अच्छे से बनाते हैं। और एक रिक्वेस्ट है आप सबके लिए कि प्लीज़ सुबह में 10 से 15 मिनट टाइम इस current AFFAIRS पे दिया करें, क्योंकि डेली आपको पता है कि 100 से 150 अलग से GS के फैक्ट्स भी हम इस current AFFAIRS के साथ डिस्कस करते हैं और वो जो है आपके डेली एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो अगर आपको बेहतरीन तैयारी करनी है और करना कर रहे हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहते हैं। और इस वीडियो में मैंने दो मैप भी इंक्लूड किए हैं, एक इंडिया का और एक इंटरनेशनल। तो एक दोनों जरूरी है आपके एग्जाम्स में। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, प्राणवायु लेस कॉस्ट वेंटिलेटर। देखिए प्राणवायु जो है आपको पता है कोरोना वायरस की वजह से बहुत सारी दिक्कतें हैं, वेंटिलेटर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। वेंटिलेटर इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये जो कोरोना वायरस है ये फेफड़ों को इन्फेक्ट करता है और जब फेफड़े इन्फेक्ट होंगे तो वो हवा को नहीं खींच पाते हैं, तो वेंटिलेटर जो है लाइफ सपोर्ट का काम करता है। तो लेस कॉस्ट में इंडिया में तो वैसे भी कमी है, ये वेंटिलेटर किसने बनाया है तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये आईआईटी रुड़की के द्वारा बनाया गया। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये आपके एग्जाम में आएगा, प्राणवायु लेस कॉस्ट वेंटिलेटर किसके द्वारा बनाया गया, तो इसका नाम जरूर याद रखिएगा, प्राणवायु, ये आईआईटी रुड़की के द्वारा। मैंने कुछ चीज़ें और बताई थी रिसेंट के current AFFAIRS में, आज उसको रिवीजन करते हैं। आईआईटी गांधीनगर ने क्या बनाया था, तो इसने प्रोजेक्ट आइजैक लॉन्च किया था स्टूडेंट्स के लिए कोरोना में ही। आईआईटी बॉम्बे ने, बॉम्बे ने कौन सा पोर्टल बनाया था, तो क्वारंटाइन, क्वारंटाइन पोर्टल। पिछले current AFFAIRS अगर आपने देखे होंगे तो आपको पता भी होगा। आईआईटी गुवाहाटी ने क्या बनाया था, आईआईटी गुवाहाटी ने बड़े-बड़े बिल्डिंगों और रोड्स को सैनिटाइज करने के लिए, ठीक है, इन्होंने, इनने क्या बनाया, इन्होंने बनाया बड़ा सा ड्रोन। तो प्लीज़ ये सब एक्स्ट्रा फैक्ट्स आप लोग याद करते चलिएगा, ठीक है दोस्तों। गुवाहाटी कहाँ है, असम में, और असम में ही खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन किया गया था। असम के, अ, अ, जो वहाँ के सीएम है, जग, अ, सॉरी गवर्नर हैं जगदीप धनखड़, और सर्बानंद सोनोवाल वहाँ के सीएम हैं। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स आप लोग जरूर याद रखिएगा। आईआईटी बॉम्बे है, बॉम्बे महाराष्ट्र की राजधानी है, मु-, अ, मुंबई, ठीक है। और आपको पता है कि भगत सिंह कोश्यारी वहाँ के गवर्नर हैं और उद्धव ठाकरे वहाँ के 19वें सीएम हैं। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट आप लोग याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। रिसेंटली खेल में प्रगति एवं शांति बनाए रखने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया, International day of sports for development of and peace. तो ये बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा कौन सा होगा बताइए? 6 अप्रैल, ठीक है, 6 अप्रैल को ये डे मनाया गया। 7 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है वर्ल्ड हेल्थ डे, क्योंकि डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को हुई थी। 2 अप्रैल को क्या मनाया जाता है और 5 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? तो मैरीटाइम अवेयरनेस डे मनाया जाता है 5 अप्रैल को, और 2 अप्रैल को मनाया जाता है ऑटिज्म डे, ठीक है दोस्तों। और बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग वीडियो लाइक और कमेंट करते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना दोस्तों, और कमेंट में जो भी मैं पूछूँ वो जरूर आपके होमवर्क के तौर पे उसे आपको बताना चाहिए। जम्मू एंड कश्मीर लद्दाख रीजन के फर्स्ट परमानेंट जस्टिस कौन है, आपको ये जरूर जानना चाहिए। जम्मू एंड कश्मीर लद्दाख रीजन में आपको पता है ये बटने के बाद ये पहले परमानेंट चीफ जस्टिस बनेंगे, जस्टिस बनेंगे, तो ये हैं राजनेश ओसवाल। तो इनका नाम वीवीआई में है क्वेश्चन, और ये जरूर याद रखिएगा, ठीक है दोस्तों। अब आइए जेके माहेश्वरी, आपको पता है आंध्र प्रदेश के जो अमरावती हाई कोर्ट है जो उसकी राजधानी में बनेगा, ये दरअसल अमरावती में हाई कोर्ट है, लेकिन आपको पता ही है कि 3 राजधानी बनाने का प्रपोजल पास कर दिया है आंध्र प्रदेश की असेंबली ने, तो वहाँ हो सकता है कि 3 राजधानियाँ बनेंगी, तो उसके बारे में डिटेल तो हम लोग देख ही चुके हैं और भी आगे देखेंगे। तो जेके माहेश्वरी पहले वहाँ के चीफ जस्टिस होंगे। संजय करोल कहाँ के चीफ जस्टिस हैं? तो ये पटना हाई कोर्ट के अभी रिसेंटली में चीफ जस्टिस बने हैं। तो फिलहाल इतना ही याद रखिए, और ये आपके लिए रिवीजन के लिए मैंने रखा है। नेक्स्ट जो है नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल के कार्यवाहक अध्यक्ष कौन है? कार्यवाहक मतलब कि एडहॉक एक तरीके से कह सकते हैं, एग्जीक्यूटिव प्रेसिडेंट। तो ऑप्शन है V S B Prakash Kumar, Arvind Kumar, Samant Goyal, Sanjay Kothari. ये वी वी आई है और ये सब जितने भी इसमें फैक्ट्स हैं, जितने भी पॉइंट हैं, सब एग्जाम में आने वाले हैं, इसलिए मैं आपका रिवीजन कराता हूँ। देखिए national company law administrative tribunal के जो कार्यवाहक अध्यक्ष हैं वो हैं वी एस बी कुमार, ये तो आप याद रखो, वी एस बी प्रकाश कुमार, ठीक है, किसी भी तरीके से। बट अरविंद कुमार जो हैं अभी रिसेंट में, मतलब तुरंत नहीं लेकिन कुछ महीने पहले आईबी के हेड बने हैं, इंटेलिजेंस ब्यूरो के हेड बने हैं। सामंत गोयल क्या है? तो ये रॉ के हेड हैं, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, ठीक है। तो अगर आ, हम लोग जैसे कॉमन पीपल होते हैं, आपको मैं इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ, तो उसे इसे रॉ कहते हैं, बट इसे जो रॉ वाले होते हैं या जो पढ़े लिखे लोग होते हैं उसे क्या कहते हैं आपको पता होना चाहिए, आर एंड ए डब्ल्यू कहते हैं। बड़ा लगता है बट यही कहते हैं, क्योंकि रिसर्च एंड एनालिसिस विंग इसका नाम है, ठीक है। आर एंड ए डब्ल्यू के अध्यक्ष कौन है? तो सामंत गोयल हैं। और रॉ का क्या कंट्रीब्यूशन है? देखिए आईबी जो है ये इंटरनल सिक्योरिटी के मामले देखती है, ठीक है, और रॉ जो है वो international threat, international security, international जो क्राइम होते हैं इंडिया के खिलाफ, इसका रिपोर्ट भारत सरकार को देती है, ठीक है। तो दोनों आपको याद होना चाहिए कि इंटरनल सिक्योरिटी आईबी का काम है, इंटेलिजेंस ब्यूरो का, और इसके हेड है अरविंद कुमार, सामंत गोयल रॉ के हेड हैं। संजय कोठारी क्या है? तो ये जो है हमारे प्रेजेंट के सी वी सी हैं। सी वी सी बोले तो सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर, और विमल जुल्का क्या है, C I C, central information commissioner. तो ये दोनों चीज़ें प्लीज़ आप लोग रिवीजन करते रहिए क्योंकि यही एग्जाम में आएगा। और कल मैंने स्पोर्ट्स बेस्ड एक current affairs दिया था स्पोर्ट्स अवार्ड्स को, तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो देखिए। और आज अपॉइंटमेंट बेस्ड current affairs आएगा, ठीक है, किसकी कहाँ अपॉइंटमेंट हुई है। शाम तक डेली एक एग्जाम सीरीज मैंने शुरू किया है कल ही से, लेट्स क्रैक एग्जाम सीरीज, उसको तो जरूर अटेंड कीजिए टाइम से क्योंकि वो बहुत ही हेल्पफुल होगा। साथ में दिन में मैं आज मंदिर पे एक वीडियो लाने वाला हूँ, बहुत सारे वीडियो आ जाएंगे। ऑपरेशन संजीवनी किसके द्वारा शुरू किया गया? ऑपरेशन संजीवनी दरअसल ये क्या है, तो मैंने कल ही बताया था कि ये मालदीव को इसेंशियल ड्रग भारत ने भेजा है और इसी को नाम दिया है operation Sanjeevani Indian air force के द्वारा। इंडियन एयरफोर्स की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी 8 अक्टूबर 1932 में और इसका हेडक्वार्टर तो नई दिल्ली में ही है, ठीक है। और अभी जो है हमारे प्रेजेंट जो एयरफोर्स के चीफ हैं एयर मार्शल, उनका नाम आपको कमेंट करके बताना है। 8 अक्टूबर को हम लोग एयरफोर्स डे मनाते हैं। इंडियन आर्मी 15 जनवरी को मनाते हैं इंडियन आर्मी डे। और सो, इंडियन नेवी 1612 में इसकी स्थापना हुई थी। और इंडियन नेवी डे कब मनाया जाता है तो ये भी आपको कमेंट करके बताना है। और एडमिरल करमवीर सिंह इसके हेड है। आप लोगों को आईएएफ के हेड का नाम बताना है और इंडियन नेवी डे कब मनाया जाता है। बहुत ही ईजी है और जनरली एग्जाम में यही पूछा भी जाता है, इसलिए आपको खुद से सर्च करना चाहिए। आपके होमवर्क के लिए ये मैंने दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 2021 एशियन गेम्स का आयोजन चीन के किस शहर में किया जाएगा? इसके साथ मैंने मैप को भी इंक्लूड किया है, तो आइए देखते हैं। ये है हांगझू, वुहान, संघाई, बीजिंग। तो ये जो है ये इसका स्टेट जो है या प्रोविंस कहें तो ये है हांगझू, ठीक है, चीन का एक प्रोविंस है हांगझू। वुहान में आपको पता ही है, वुहान और हुबेई प्रोविंस जो है एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा प्रभावित थे कोरोना वायरस से और यहीं से शुरू हुआ था। बीजिंग जो है ये क्यों फेमस है? बीजिंग इसकी राजधानी भी है और युआन यहाँ की करेंसी है। साथ ही साथ बीजिंग में जो है न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है, Asia infrastructure and investment bank का भी हेडक्वार्टर है। दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, किसका किसका हेडक्वार्टर है। संघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन भी आप जानते होंगे, एस सी ओ, इसका भी हेडक्वार्टर कहाँ है? तो बीजिंग में ही है, ठीक है। भारत चाइना के बीच में जो वॉर हुआ था वो किस साल में हुआ था? तो उन्नीस सौ बासठ में। ये सारे फैक्ट्स आपको याद होने चाहिए। अब देखते हैं चाइना का मैप। ये रहा चाइना और चीन की ये राजधानी रही बीजिंग, आपको दिख रहा होगा। चीन की सबसे लंबी नदी जो है यांगटी सिक्यांग, ये, ये जो है एशिया की भी सबसे लंबी नदी है और शी जिनपिंग यहाँ के प्रेसिडेंट हैं, ठीक है। मैंने कल के मैप में यहाँ इस एरिए को बहुत अच्छे से दिखाया था, तो आज के मैप में मैंने चीन दिखा दिया। आज मैं वेस्ट एशिया की बात करूंगा क्योंकि डेली एक चीज़ बताऊंगा, आप लोग बोर हो जाओगे। वेस्ट एशिया में जो सवाल आते हैं सबसे ज़्यादा वो ये पूछा जाता है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के बारे में। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज कहाँ है? तो आप याद रखिए स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज यहाँ है और स्ट्रेट ऑफ और स्टेट ऑफ बाबल मंडेब जो है वो यहाँ है, बाबल मंडेब यहाँ है। बाबल मंडेब रेड सी को गल्फ ऑफ आइडन या अरबियन सी से जोड़ता है और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज जो है वो गल्फ की खाड़ी को बाकी सारे जगहों से जोड़ता है। छोटे छोटे जो राज्य हैं उनकी राजधानियों को हम लोग देख लेते हैं। जैसे कि आपको पता है इराक की राजधानी है बगदाद, दिनार वहाँ की करेंसी है। ईरान तेहरान, रियाल यहाँ की करेंसी है। सऊदी अरबिया की कौन सी है? सऊदी अरबिया की रियाद है, रियाल यहाँ की करेंसी है। और कतर की राजधानी है दोहा, छोटा सा यहाँ स्टेट आपको दिख रहा होगा। यूएई की राजधानी है अबू धाबी, यहाँ भी आपको दिख रहा होगा, ठीक है। और ये हो गया ओमान, ओमान की राजधानी है मस्कट और रियाल यहाँ की करेंसी है। यमन साना, और यमन की करेंसी आपको कमेंट करके बताना है। आप एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ सुनते होंगे कि जो है स्वेज नहर कहाँ है। स्वेज नहर का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। स्वेज नहर जो है मेडिटेरेनियन सी को रेड सी से, या फिर यूँ कहें मेडिटेरेनियन सी को जो है इंडियन ओशियन से जोड़ती है। अब ये कैसे पूरे विश्व व्यापार में इंटरेस्टिंग तरीके से देखते हैं हम लोग। ये रहा मेडिटेरेनियन सी, अगर ये नहीं होता यहाँ पे खुला हुआ तो इधर के सारे ट्रेड रूट ब्लॉक हो जाते, ठीक है। तो स्वेज नहर जो है कब बनाया गया, तो ये अठारह सौ उनहत्तर में बनाया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और ये पूछा जाता है आपके एग्जाम में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, फिलहाल के लिए इतना फैक्ट काफ़ी है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है? मैं इसका आंसर बता चुका हूँ, तो इसका कमेंट आप लोगों को करके बताना है, ठीक है। और अगर आप लोग सक्षम हैं तो इसमें जितने भी ये डे हैं सबको आप लोग बता सकते हैं। वैसे मैं बता देता हूँ, जो है माइन के बारे में अवेयरनेस डे ये चार अप्रैल को मनाया जाता है, एक अप्रैल को उत्कल डे मनाया जाता है, और दस और सात अप्रैल आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है दोस्तों। Contracted with which company to provide travel facility to health workers, सरकार ने किस कंपनी के साथ हेल्थ वर्कर्स को आने जाने का सुविधा के लिए, मतलब चूँकि हेल्थ वर्कर हैं तो वो किसी तरीके से सेफ आना जाना चाहते हैं, किसके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है, कौन सी कार कंपनी है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने किसके साथ समझौता किया है, ऊबर, ओला, रैपिडो, टैक्सीफाई। तो ये जो है ऊबर कंपनी के साथ समझौता किया गया है, ठीक है, ऊबर के साथ समझौता ये किया गया है। आगे देखते हैं, भारत के कुल कितने जिलों में कोरोना सर्वेक्षण किया जा रहा है। तो आपको पता ही है पिछले पंद्रह दिनों में कितने ज़्यादा जिलों में कोरोना फैल चुका है। तो कुल चार सौ दस जिलों में कोरोना का सर्वेक्षण किया जा रहा है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताऊं, एक मैप भी मैंने इसके बाद इंक्लूड किया है। भारत में कुल ज़िले हैं सात सौ बत्तीस, ठीक है। तो आपको ये डाटा जरूर याद रखना चाहिए। और चार सौ दस में जो है किए जा रहे हैं। आपको, आप अगर अच्छे से अच्छे जानकार हैं तो आपको ये तो पता होना ही चाहिए कि हमारे ज़िला जो है, हमारा ज़िला का एरिया कौन सा है, किस तरफ पड़ता है और किस ज़िले से हम निवास करते हैं, उसमें अनुमंडल प्रमंडल कितने हैं। तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है, एक बेटर सिटीजन के लिए।
अगला जो है we safe tunnel made by, किस राज्य सरकार द्वारा वी सेफ टनल का निर्माण किया गया है? ये एक ऐसा टनल होगा जिससे आप लोग पास करेंगे तो उसमें जो है सैनिटाइजर और इतने सारे केमिकल रहते हैं जो अगर आप वायरस से होते हैं तो आपको वो क्लीन कर देगा और आप में इन्फेक्शन की बहुत कम चांसेज हो जाएंगे। तो ये बनाया गया है तेलंगाना सरकार के द्वारा। तेलंगाना इसमें बहुत ही आगे टेक्नोलॉजी में है और हर चीज़ में। के चंद्रशेखर राव यहाँ के सीएम हैं और तेलंगाना के जो है गवर्नर हैं वो पहली लेडी गवर्नर है, क्या नाम है उनका? Doctor T Soundararajan. Andhra Pradesh का आपको पता ही है, आंध्र प्रदेश के जो सीएम है उनका नाम क्या है? वाई एस जगन मोहन रेड्डी। और यहाँ के जो गवर्नर हैं उनका नाम क्या है? तो भगत सिंह कोश्यारी, ठीक है। कर्नाटका वजूभाई वाला यहाँ के गवर्नर हैं, कर्नाटका के सीएम हैं येदियुरप्पा। केरल का आपको पता है पिनरई विजयन यहाँ के सीएम हैं और केरल के जो गवर्नर हैं वो आपको कमेंट करके बताना है। वैसे मैं बता देता हूँ आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के गवर्नर हैं। बहुत ज़्यादा कमेंट कराऊंगा आप लोग भी ऊब जाओगे, so sorry for that. Arif Mohammad Khan यहाँ के गवर्नर हैं। तो अगर आपको गवर्नर और चीफ मिनिस्टर की अपडेटेड लिस्ट मैं जल्दी अपलोड करूँगा तो परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि एग्जाम से पहले वो ज़रूरी है आपके लिए। अब ये साउथ इंडिया को हम लोग देख लेते हैं और इससे सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी देख लेते हैं। और वीडियो में अगर आप लोग लास्ट तक बने हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, और बहुत अच्छा लगता है जो लोग लास्ट तक देखते हैं वही कंपटीशन निकालेंगे भी और टिकेंगे भी। तो तमिलनाडु में का जो डांस है उसका नाम क्या है? तमिलनाडु का भरतनाट्यम, केरल का कुचिपुड़ी, केरल का सॉरी कथकली और मोहिनीअट्टम। कुचिपुड़ी है आंध्र प्रदेश का, ठीक है। कर्नाटका का यक्षगान फेमस है, ठीक है। और लावणी डांस जो है वो महाराष्ट्र का है। गरबा कहाँ का है? तो गुजरात का। इस तरीके से आपको याद होना चाहिए। और क्लासिकल डांस में उड़ीसा का डांस है ओडिसी, और अगर बात करें मणिपुर का है मणिपुरी। ये सारे जो है आठ क्लासिकल डांस इंडिया में फेमस है। ये कुछ नेशनल पार्क्स को देख लेते हैं। कुछ नेशनल पार्क जैसे कि केरला में साइलेंट वैली नेशनल पार्क, ठीक है, अराविकुलम नेशनल पार्क, और अगर बात करें पेरियार नेशनल पार्क, और पेरियार नदी भी कहाँ है? तो ये केरला में ही है। और कुछ और महत्वपूर्ण चीज़ें देख लेते हैं हम लोग। तेलंगाना का नेशनल पार्क कौन सा कौन सा है आप नोट भी कर सकते हैं। केसु ब्रह्मानंद रेड्डी, महावीर हरिना वनस्थली और मुर्गवानी। इसका मैंने ट्रिक बताया था, ब्राह्मण का मुर्गा भी हरी हरी बोलता है, ठीक है। तो ये तेलंगाना में है। आंध्र प्रदेश का देख लेते हैं, Papikonda national park, Rajiv Gandhi national park और श्री वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क, तीन है। राजीव गांधी ओरांग आए तो वो ओरांग नेशनल पार्क असम में है, यही आपको ध्यान रखना है। केरल का मैंने बता दिया, कुछ और अगर आप केरल के नोट करना चाहते हैं तो नोट कर सकते हैं। Eravikulam national park, Shola national park, Periyar तो मैंने बता दिया, साइलेंट वैली भी बता दिया था, पंबादम, पंबादम नेशनल पार्क और अन्नामुड़ी नेशनल पार्क। तो प्लीज़ याद कर लीजिए। आंध्र प्रदेश का जो एक पोर्ट है वो है विशाखापत्तनम, और ये सबसे भारत का गहरा पोर्ट है। तो इसी के साथ आज का ये करंट अफेयर समाप्त होता है दोस्तों। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए, अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ शेयर भी करिएगा दोस्तों के साथ, बहुत अच्छा लगता है। Thank you so much.